Hello everyone and once again welcome to Instagram masterclass goes part by WSQT Guys, last videos में हम लोग उने देखा था कि इस तरीके से हम अपने Instagram name को optimize कर सकते हैं अपने Instagram user name को optimize कर सकते हैं और जो हमारे Instagram की profile photo या display photo होती है उसको हम लोग किस तरीके से optimize कर सकते हैं तो इस particular video में मैं आपको बताने वाला हो कुछ जो popular accounts Instagram के उनकी bio के बारे में ताकि जो मैं next video बनाने वाला हूँ जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा किस तरीके से हम अपने जो हमारी Instagram bio है उसको हम optimize करेंगे तो वो क्योंकि हम लोग next video में मैं उसके बात करने वाला हूँ तो यहाँ पर इस particular video में मैं आपको कुछ ऐसे accounts के बारे में बताने वाला हूँ और आप उन accounts को देखेंगे तो आपको एक idea लगेगा कि आखिर Instagram bio में क्या क्या हो सकता है और दूसरे जो users है या दूसरे जो Instagram के accounts है वो इसको किस तरीके से benefit ले रहे हैं तो यहाँ पर आप देख रहें सबसे पहले जो मेरे mobile screen के उपर जो account खुला हूँ है वो Nike का account है और इन्हों ने देखें इन्हों ने क्या mention करके रखा है if you have a body you are an athlete और साथी साथ जो इनका hashtag है just do it जो इनका caption है वो इन्हों ने यहाँ पर mention करके रखा हूँ है और नीचे एक normal सी website जो इनकी अपनी website है and then उसके बाद address तो जो बड़ी brands होती है वो बहुत जादा emojis वगेरा का use नहीं करती है बायो में और दूसरी profile पर हम लोग आते है जो indiatimes.com की profile है यहाँ पर भी आप देखेंगे दो line का बायो है and then उसके बाद website है और उसके बाद address है और नीची जो है यहाँ पर story highlights है बिसकली यह next मैं आपको cover करूँगा जो आगे की वीडियो जाएंगे उसमें मैं इसके बारे में discuss करूँगा अभी हम लोग फिलाल इस particular वीडियो में मैं आपको केवल जो है जो दूसरी Instagram बायो है उनको दिखा रहा हूँ एक और बायो पर हम लोग चलते हैं और देखते हैं टेकनिकल गुरुजी की बायो यह influencer है तो इन्हों ने किस तरीके से जो है अपनी बायो को लिख रखा है इन्होंने अपनी information दे रखी है आपर engineer by education, entrepreneur by profession, nanoscience researcher by interest, youtuber by hobby तो यह अपनी characteristics इन्होंने आपर बदाई इसके बाद इन्होंने link दे रखा है अपने YouTube channel का क्योंकि यह एक technical YouTuber है तो इनकी जो पहचान है, identity है वो इनके YouTube channels है इसलिए इन्होंने यहाँ पर वो YouTube channel का link दे रखा और फिर नीचे अपने address को mention करके रखा हुआ है तो generally profile में आप देख रहे हैं एक चीज़ बहुत common है कि link जो है, जरूर दिया गया है कहीं पर भी आप देखें, जो मैंने पीछे वाली profile भी आपको दिखाई थी उसमें भी आपने देखा होगा कि link mentioned है तो वहाँ पर से direct जो है, दूसरे account तक या जो दूसरी website है वहाँ पर जाये जा सकता है या कोई दूसरा platform है, वहाँ पर जाये जा सकता है तो link इन्होंने, सब लोगोंने mention करके रख्यों में next हमारे पास, Stephanie B. की जो travel break है इनकी profile है, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो क्योंकि ये individual profile है, इन्होंने खोड़ी बहुत creativity दिखाई अपनी bio में और उपर आप देख रहे है dreams, going to goals and then 250 plus destinations travelbreak.net यहाँ पर इन्होंने को ऊपर इन्होंने इसको link नहीं बनाए, नीचे इन्होंने अपनी website का link दिया हुआ है और business insider, hapers, bazaar, cnn plus ये सारी information दे रखी हुई है and then UCLA alumni ये mention किया है, founder at my when a life ये mention किया हुआ है आप देखेंगे, इसके आगे है एक at the rate लगा हुआ है, तो अगर हम इस पर click करते तो definitely हम इनके जो दूसरी profile है वहाँ पर हम जा सकते हैं, जो ये profile का, जो instagram handle इन्होंने हाँ mention करके रखा हुआ है तो guys ये मतलब variations आप देख सकते हैं, यहाँ पर इन्होंने YouTube channel का link दे रखा है इन्होंने अपनी website का दिया और दूसरे account का दिया और साथी साथ आप देखेंगे तो बड़ी creative तरीके से इन्होंने जो है अपनी bio को design किया है the help of emojis, emojis का आप use कर सकते हैं, बट over emojis जो है वो problem करेंगी तो आप इसी दी चीज़ को over मत करें moderate level पे आप emojis को use कर सकते हैं, next profile अगर आप देखें तो Mumbai Indians IPL टीम की profile है और यहाँ पर इन्होंने hashtag use किया है, तो official hashtag Mumbai Indians Instagram account और उतके बाद अपने achievements लिके हुए है किसके CR में इन्होंने IPL trophy जीती और उसके बाद फिर नीचे इन्होंने कुछ popular hashtags को use किया है then अपनी website लिके और address को, एक ही तो आप सब में comment देखना है कि आपको website वाला portion miss नहीं करना देखे मैं आपको एक बात बताओं कि अगर आपकी जो Instagram bio है, आपकी वो bio बहुत अच्छी होनी चाहिए, तभी आप सामने वाले को influence कर पाएंगे क्योंकि वो आएगा, कोई भी user आएगा, तो वो आपकी bio को पढ़ेगा और bio को पढ़ने के बाद, वो ये judge करेगा कि आपकी profile पर उसको कौन सा action लेना है तो bio एक बहुत important role play करती है, जब basically आप followers वगरा increase करना चाहते हैं क्योंकि bio को पढ़ने के बाद ही लोग influence होंगे और हो सकता है कि वो आपकी जो follow button है, उस पर click करें और आपको follow करें तो आपको अपनी niche अपना जो काम है अगर आपको कोई business है तो उसको अच्छे तरीके से bio में represent करना है next is एक और यहाँ पर profile है, तो यहाँ पर आप देखें तो food account इन्होंने लिख रखा है, तो definitely यह इनका normal account है verified है और उसके साथ साथ इनका food account है, food blogging जो यह करते हैं, वो account यहाँ पर दिया, YouTube का जो है, वो link नहीं है, बट YouTube का address इन्होंने यहाँ पर mention कर रखा है in that case, वो यहाँ पर अपना email भी mention कर देते हैं, and next अगर हम लोग देखें, तो यहाँ पर ASOS की clothing brand की profile है, और इन्होंने भी देखें, यहाँ पर as such इन्होंने दो accounts अपने mention कर रखें, then first वाला आप देखें, face and body, and the second वाला जो है, scout नाम से है, OS scout नाम से है, तो यह दो, यहाँ पर इन्होंने दूसरे Instagram account का link दे रखा, उस तरीके से, अलग-अलग अगर आपके multiple Instagram account हैं, अलग-अलग purpose के, तो आप क्या कर सकते हैं, उनको जो है, एक account के through दूसरे account तक link कर सकते हैं, and then उसके बाद यहाँ पर website, जो है, वो है, जैसे हम सारे accounts में देख रहते हैं, और उतक particular bio के पीछी क्या concept था, यहाँ पर जैसुल एक, यह भी एक influencer है, इनकी profile है, अगर आप देखें, तो इन्होंने, जो है, अपना छोटा सा introduction दे रखा है, engineer by day, pimp by night, and then उसके बाद, जो इनका, for business inquiries, in case anyone wants to do some business with him, तो इन्होंने business inquiry के लिए, me at the rate of justful.com ऐसे लिख रखा है, और साथ ही साथ इन्होंने अपने manager का जो है, account वो भी दे रखा है, it's just said, और उसके बाद merch link below दिया हुआ है, जो इनकी website पर जाता है, तो यह कुछ ideas हैं, यहाँ से आप concepts निकाल सकते हैं, कि आप किस तरीके से अपने account को बना सकते हैं, प्लस जो आपको एक और चीज ध्यान research कर रहे होते हैं, उस वक्त आपको अपने competitors के account को भी research करना है, जैसे यहाँ पर मैं आपको दिखा हूँ, तो digital marketing consultant, एक digital marketing niche से अगर आप जुड़े हुए हैं, कोई digital marketing agency है, या digital marketing freelancer है, तो आपको इस type से आपको अपने competitors को research करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आप देख रहे ह and social media and English and Spanish, तो दोनों लोग जो है, दोनों languages के जो users है, वो इनसे contact कर सकते हैं, consulting plus training दोनों, इन्होंने अपनी service है, उसको भी यहाँ पर mention कर दिया and then उसके नीचे है, इन्होंने अपनी website को mention किया हुआ है, और इस तरीके से यह जो है, इन्होंने अपनी bio को set किया, and तो guys, यह क concept है कि आपकी niche कैसी है, आपके followers किस तरीके के है, आपके followers को target करना चाहते हैं, इन सब के according आपको अपनी bio design करनी होती है, तो guys, इस particular video में इतना ही, और next video मैं आपको बताने वाला हूँ, बल्कि practically मैं आपको करके दिखाऊँगा कि इस तरीके से हम लोग bio set करेंगे, और अपन जो हम लोग एक Instagram account बनाते रखा हुआ, उसमें मैं आपको यह करके दिखाऊँगा, इस तरीके से हम लोग को bio वहाँ पर लिखनी है,